देखिए हमारे पास क्वेश्चन है to prove that h n x बराबर में टू का पावर एन एक्सपोनेंशियल और आपको जो है माइनस वन बट्टा चार डी का स्क्वायर बट्टा में डी एक्स स्क्वायर। देखिए ये चीज़ है, आप इसको जो है आ, आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। देखिए हम लोग यहाँ पर प्रूफ करते हैं इसको, ठीक है, ये आपको यहाँ पर लिखते हैं प्रूफ, मतलब अब इससे हम क्या कर सकते हैं, प्रूफ कर सकते हैं। ऐसे इससे पहले जो है हम इस पर क्वेश्चन हम लोग मतलब आपको जनरेटिंग फंक्शन और भी इस पर हम लोग क्या क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं। फिलहाल आप वो वीडियोस नहीं देखें तो देख लीजिएगा, हम वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। तो देखिए आपको यहाँ पर जो है हम लोग जानते हैं we know that, देखिए हम जिस चीज़ की ज़रूरत है यहाँ पे वो चीज़ हम लोग देखते हैं। We know that आप जानते हैं कि आपको वन बट्टा टू डी बट्टा डी एक्स ई का पावर टू टी एक्स आप अगर करते हैं तो इसको क्या लिखेंगे। देखिए यहाँ पर आपको बता दूं, यहाँ पर आप लिखेंगे t इंटू ई का पावर में टू टी एक्स। कैसे हुआ तो उसका जवाब मैं दे दूं। यहाँ पर आपको जो है ये वन बट्टा टू रह, ये रफ रफ कर रहे हैं वन बट्टा टू, इसका आप डिफ्रेंशिएशन करेंगे ना तो ये एक्सपोनेंशियल का क्या चक्कर होता है, सिमिलरली वो चीज़ लिखते, क्या लिखते सिमिलरली, लेकिन यहाँ पर एक और भी चीज़ बैठा हुआ है, मतलब आपको यहाँ पर टू टी गुना में आएगा और ई का पावर टू टी एक्स लिखेंगे। ये टू टू कैंसिल, मतलब टी इंटू ई का पावर टू टी एक्स है ना। आप इसको ऐसा लिख सकते हैं ना, कोई मुश्किल नहीं है। अब देखिए मैं आगे करता हूँ इसमें काम, डिफरेंशिएशन करेंगे। देखिए हम मैंने लिखा डिफरेंशिएशन, अब देखिए पार्शियली करें नहीं, यहाँ पे पार्शियली नहीं कर रहे तो मैं यहाँ पे नहीं लिखता हूँ। Differentiation with respect to the x, किसके रिस्पेक्ट में, एक्स के रिस्पेक्ट में। तो ये वन बट्टा टू आप लिख देंगे बिल्कुल, ये डी बट्टा डी एक्स, ये क्यों हम लिख रहे हैं डी बट्टा डी एक्स। अच्छा एक चीज़ है, इन दोनों में वन बट्टा टू से आप गुना कर दीजिए, इससे हमें फ़ायदा मिलेगा, आपको मैं बता दूंगा वहाँ पे जहाँ पे फ़ायदा होगा। ये वन बट्टा टू यहाँ पर ये पूरे पार्ट में डिफ्रेंशिएशन कर रहे हैं ना अपन, डी बट्टा डी एक्स और यहाँ पर ई का पावर टू टी एक्स। यहाँ तक आपको मुश्किल नहीं होना चाहिए, इस ये ब्रैकेट में तो इसे अपन ब्रैकेट में डाल दिया। Then आगे आपको देखेंगे यहाँ पर वन बट्टा टू, ये देखिए ये टी है ना आपके पास, तो ये टी को आप रहने दीजिए यहाँ पर गुना में, और इस चीज़ का आप डिफ्रेंशिएशन करेंगे ना बिल्कुल, तो देखिए आप इस चीज़ का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो नीचे यहाँ पर क्या आ जाएगा आपको टू टी नहीं आ जाएगा, टू टी एक्स का वन और ये ई का पावर टू टी एक्स, ये दोनों आपको कैंसिल हो जाएगा टू टू, और ये टी मिलकर टी क्या बनेगा, टी स्क्वायर बनेगा। तो देखिए हमारी मंजिल करीब है, आगे मैं आपको बता दूं यहाँ पर ये वन बट्टा आप, अच्छा एक चीज़ है यहाँ पर वन बट्टा आपको ये चीज़ है ना वन बट्टा टू, तो देखिए यहाँ पर भी वन बट्टा टू, यहाँ पर भी वन बट्टा टू, क्या आप इसे ऐसा लिख सकते हैं वन बट्टा टू ये डी बट्टा डी एक्स का स्क्वायर। देखिए यहाँ पर भी डी बट्टा डी एक्स, यहाँ पर भी डी बट्टा डी, स्क्वायरिंग में भी लिख सकते, कोई दिक्कत ना होगा, बिल्कुल नहीं होगा। ये ई का पावर टू टी एक्स। अब बराबर में हम लोग चलते हैं, ये वन बट्टा टू वाला का कहानी खत्म हो चुका, मतलब टी स्क्वायर का ई का पावर टू टी एक्स, ये हमारे पास फाइनली बचा। अब हमारे पास क्या होता वो आपको देखने की ज़रूरत है। देखिए ये वन बट्टा टू है ना। अब मुझे बताइए अगर हम क्वेश्चन में चलते हैं तो देखिए यहाँ पर आपको एन में मिल रहा है, नहीं सब आपको एन में आ रहा है ना, बिल्कुल, और आपको एन में निकालना है। तो मैं आपको बता दूं अगर आपको एन में निकालना है तो हम जिसे बना रहे वो भी आपको एन में आना चाहिए, राइट। तो आपको देखिए एक चीज़ यहाँ पर छोटा सा चीज़ है जो समझने की ज़रूरत हो सकता है। ये डी बट्टा डी एक्स आप लिख दीजिए, मैंने इसका पावर एन कर दिया, क्या किया अपन, इसका पावर एन, इसका पावर क्या एन करेंगे? आप बताइए मुझे, आप मुझे बताइए अगर आप इसको जो है वन टाइम डिफ्रेंशिएशन होता है, मतलब डिफ्रेंशिएशन किए तो क्या आया, डी बट्टा डी एक्स का पावर दो आया, एन टाइम करेंगे तो आपको एन लिखना है, मतलब एन, देन आपको ये चीज़ सेम होता है, ये सब में आपको कॉमन होता है, सेम होता है, लिख दीजिए। इसका सिर्फ पावर बढ़ता है, किसका, ये टी वाले का, तो आप इसका भी पावर बढ़ाएंगे मतलब आपको एन कर देना, ये भी आपको कॉमन होता है, ई का पावर टू टी एक्स लिख दिया आपने यहाँ पर, हाँ बिल्कुल। अब देखिए मैं आपको बता दूं आगे आपको क्या कर लेना, मैं यहाँ पर लिखता ना हूँ, अब मैं आगे इसमें काम करेंगे। देखिए आपके पास जो है क्वेश्चन में जो प्रूफ करना है वो एक्सपोनेंशियल, मैं देख लेता हूँ क्वेश्चन में आगे पता नहीं क्या है। हाँ ये चीज़ है, आप इस चीज़ का मान हम जो है ना निकाल लेते, क्या करते हैं मान निकालते। देखिए छोटे छोटे टुकड़ों में आप मान निकालेंगे, मेरा जल्दी काम होने वाला है। ये डी स्क्वायर बट्टा में डी एक्स का स्क्वायर, और यहाँ पर ये ब्रैकेट दे देते, ठीक है, यहाँ पर ब्रैकेट और ई का पावर टू टी एक्स, कितना, ई का पावर टू टी एक्स। अब देखिए मैंने इसे ऐसा लिख दिया, आप देखिए यहाँ पर ई का ई देखिए ना एक्सपोनेंशियल में था ना ये चीज़, हाँ बिल्कुल ये चीज़ था, तो मैंने इसे ऐसा लिखा और इसे हम क्या करेंगे आगे सॉल्व करने वाले। ये चीज़ है ना, आप इसको ई का पावर, ई के पावर में एक्सपोनेंशियल देन ई का पावर में माइनस एक बट्टा चार, ये डी स्क्वायर बट्टा में डी एक्स स्क्वायर भी आप लिख सकते हैं, यहाँ तक आपको दिक्कत नहीं होगी, उम्मीद है मैं। आगे देखिए ये ई का पावर टू टी एक्स है ना, आप ई का पावर टू टी एक्स लिख दीजिए, राइट। तो आगे मैं बता दूं एक फार्मूला जानते, मैं इस गली में अटका रहा हूं, इसका मतलब आपको ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, बट इसमें हम मेंशन यहाँ पे नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर काम करेंगे इसलिए, ठीक है। तो देखिए इन्फिनिटी जा, हाँ इन्फिनिटी बिल्कुल, और यहाँ पर आपको आर का मान जीरो से लेकर इन्फिनिटी तक है, ये आपको जो है माइनस वन का पावर are होता है। कब, जब आपको जो है ना यहाँ पर माइनस होता है, माइनस वन का पावर are और ये एक्स का पावर are, और बट्टू में भी चलता है, मतलब आपको जो है डिवाइड में भी क्या चलता है, आर चलता है। तो देखिए आपको फैक्टोरियल के साथ यहाँ पर देखेंगे ये ई का पावर माइनस एक्स के तरह ये काम करेगा, तो आप यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, आप बड़ी आसानी से समेशन देन आपको एन का मान जीरो से इन्फिनिटी, राइट। आप देखिए ये माइनस वन का पावर एन आप भी लगा दीजिएगा, बिल्कुल आपको लगाना ही पड़ेगा। और यहाँ पर देखिए ये चीज़ जो होता है ना, ये एक्स मतलब जो आपको यहाँ पर होता है वो माइनस के साथ नहीं प्लस के साथ एक्स है, मतलब एक्स के जगह पर आपका ये काम कर रहा है, हाँ बिल्कुल काम कर रहा है। आप यहाँ पर एक बट्टा चार ये डी स्क्वायर बट्टा में डी एक्स का स्क्वायर ऐसा लिख सकते हैं क्या, पावर are है यहाँ पे, यहाँ पर आपको एन है तो एन के लिए काम करेंगे। यहाँ पर अब बट्टू में मतलब डिवाइड में आपको फैक्टोरियल are काम कर रहा है, मतलब फैक्टोरियल एन।
देन आपको ई का पावर टू टी एक्स, इसे आप सिमिलरली रहने दीजिए। यहाँ तक अपन हमने कोई बड़ा काम नहीं किया। अब जो बड़ा काम करने वाले वो देखिए, आपको यहाँ पर सिग्मा है ना, सिग्मा रहने दीजिए, एन का मान जीरो इन्फिनिटी। आप ये माइनस वन का पावर एन है, अच्छा इन दोनों को एक साथ कर लेते हैं, बट्टा में फैक्टोरियल एन, और यहाँ पर ये वाला चीज़ है ना एक बट्टा चार, मैंने इसे क्या कर दिया एक बट्टा टू डी बट्टा डी एक्स कर दिया और इसका अपन स्क्वायर कर दिया, मतलब टू एन। देखिए ना स्क्वायर होगा ना तो ये गुना हो सके टू एन बन जाएगा, ये ई का पावर टू टी एक्स। अब अचानक से मैं इसे क्या कर देता हूँ, ये वन बट्टा टू दिख रहा है ना, हाँ भैया ये वन बट्टा टू दिख रहा है, और डी बट्टा डी एक्स का होल पावर टू एन। एक चीज़ है मैं आपको बता दूं, ये चीज़ आपका पावर एन होता है तो यहाँ पर क्या होता है इसका, इसके गुना वाला जो होता है पार्ट में क्या होता है, टी का पावर एन होता है ना। आप इसे टी के रिस्पेक्ट में लिख सकते हैं क्या भाई, एन पावर है तो एन, यहाँ पर टू एन पावर है तो क्या होगा, यहाँ पर टू एन आ जाएगा, कोई यही फर्क होगा। आप इसका मतलब है कि आप इसे एन के रिस्पेक्ट में लिख सकते हैं, मतलब उसको हटा के। ये आपको एन का मान जीरो, ये इन्फिनिटी, ये माइनस वन का पावर एन, और ये आपको फैक्टोरियल एन, और ये आपको टी, मतलब आपको टी का पावर टू एन लिख दीजिए, ई का पावर टू टी एक्स। मैं आपको बता दूं यहाँ तक तो हम लोग पहुंच चुके हैं। ई का पावर टू टी एक्स को पहले बाहर कर दीजिए, ठीक है, ई का पावर टू टी एक्स को ग्राउंड से बाहर कर दिया, मतलब आपके पास ये समेशन के साथ जो है वो आप रहने दीजिए, ये माइनस वन का पावर एन, ये फैक्टोरियल एन, और ये वाले पार्ट में टी का पावर टू एन है ना, मैंने इसे टी स्क्वायर का पावर एन लिख दिया। अब देखिए इससे क्या फ़ायदा अपन को होने वाला है, हाँ एक चीज़ का फ़ायदा होने वाला है, देखिए ये टी स्क्वायर लिखा हुआ है ना, बिल्कुल ये टी स्क्वायर लिखा हुआ है, और यहाँ पर एक चीज़ है, अभी हम लोगों ने एक फार्मूला देखा था, मतलब कौन फार्मूला देखा था, तो देखिए सबसे पहले मैं इसे इसको सिमिलरली लिख देता हूँ, ये टू टी एक्स है, और देखिए ये समेशन जो चल रहा है आपको कितना चल रहा है, आपको एन का मान जीरो चल रहा है। अच्छा हाँ ऐसा करते हैं ना, ये डायरेक्ट आपका फार्मूला बनने वाला है। अभी हम लोगों ने एक फार्मूला देखा था, वो आपको समेशन देखा था, आपको आर का मान ज़ीरो या एन, एन के लिए काम करते एन का मान ज़ीरो, और ये इन्फिनिटी, ये माइनस वन का पावर आर, और ये एक्स का पावर आर बट्टा में फैक्टोरियल आर, ये बराबर के इस पार जो काम कर रहा है वो ये हम सिर्फ रफ करके आपको समझा रहे हैं। तो मैं आपको यहाँ पर इसको हम डायरेक्ट अभी लिखने वाला हूँ, इसीलिए मैं आपको यहाँ पर इसको जो है ये समेशन को हटा दिया। देन आप हमें देखिए यहाँ पर आपको इस चीज़ का आप डायरेक्ट फार्मूला यहाँ पर जा सकते हैं, एन का मान जीरो काम कर रहा है, इन्फिनिटी भी काम कर रहा है, काम कर रहा है। आगे आपको बता दूं मैं, ये माइनस वन का पावर आर, बिल्कुल माइनस वन का पावर एन का, अच्छा एक चीज़ है आर के रिस्पेक्ट में यहाँ पर आर है ना तो दिक्कत नहीं है। और एक चीज़ मुझे बताइए, अच्छा ये चीज़ आपको जो है सब आपको यहाँ पर जीरो मतलब एन में था तो ये भी आपको एन में होना चाहिए, एन में कर दीजिए। हाँ यहाँ पर आपको एन है तो आपको एन, यहाँ पर एन, सेम चीज़, लेकिन आपको ये चीज़ देखिए ये टी स्क्वायर है ना, हाँ आप भी बोलेंगे ये टी स्क्वायर है, बिल्कुल आपको यहाँ पर एक्स के जगह पर यहाँ पर क्या काम कर रहा है, टी स्क्वायर काम कर रहा है। देन आपको मैं बता दूं यहाँ पर आप इसको इंटू में ई का पावर माइनस टी स्क्वायर, इसी को तोड़ेंगे तो ये आएगा, ये एक्स के जगह पे काम कर रहा है, किसके जगह पर, एक्स के जगह पर ये काम कर रहा है, ठीक है। तो आपको समझ में आया यहाँ पर। चलिए मैं आपको आगे बता दूँ इसमें, तो आप इसको जो है ना अपने पास उठाकर लिख सकते हैं, ई का पावर टू टी एक्स माइनस का टी स्क्वायर, ऐसा लिख सकते हैं ना। देन हाँ आप लिख सकते हैं, कोई इसमें आपत्ति नहीं है। मैं आपको बता दूं यहाँ पर आपको आ चुके ई एक्स पी, मतलब आपको एक्सपोनेंशियल माइनस एक बट्टा में चार डी स्क्वायर बट्टा में डी एक्स का स्क्वायर, ये ये चीज़ जो है आप यहाँ तक पहुँच चुके हैं, ठीक है। और हमारी मंजिल भी नज़दीक में है। कैसे, तो मैं आपको बता दूँ यहाँ पर आपको जो देखेंगे ना, ये बराबर के इस पार वाली की बात कर रहे हैं, इसी को अपन नोट किए, ये बराबर के इस पार चल रहा है। ये ई का पावर टू टी एक्स है ना, ई का पावर टू टी एक्स। देखिए आप एक चीज़ जानते हैं, ई का पावर टू टी एक्स से मैं यहीं पे लिखे हुए हैं, यदि ई का पावर एक्स होता है ना तो ये फार्मूला होता है, मैं इसको फार्मूला के रूप में लिखने वाला हूँ। ये ये देखिए समेशन चलेगा, ये समेशन चलेगा, एन का मान जीरो से इन्फिनिटी चलेगा, ठीक है। ई का पावर टू टी एक्स की बात करते हैं, ई का पावर बस एक्स के जगह पर ये काम कर रहा है राइट नाउ. तो मैं आपको बता दूँ यहाँ पर आपको ऐसा लिख सकते हैं two E O two two T X का होल पावर में एन डिवाइडिंग में फैक्टोरियल एन, और यहाँ अच्छा फैक्टोरियल एन तो हो चुका है। यहाँ पर देखिए ये कैसे, तो ये फार्मूला यहाँ पर माइनस वन का पावर एन इसलिए लगाते थे क्योंकि माइनस में होता था, ये फार्मूला का अपन प्रयोग किया, बस याद रखिए, क्योंकि ई का पावर टू टी एक्स यहाँ पर था, देखिए ना ई का पावर टू टी एक्स था ये वाला, इसलिए। और अब हमारे पास क्या आ चुका वो देखते हैं। अच्छा ये वाले में, ये वाले पार्ट को जो है ना आप ऐसा लिख सकते हैं, ये वाले पार्ट की बात कर रहे हैं, आप इसको ऐसा लिख सकते हैं। आप ए जेन, Generating function जो है पहला वाला मैं इस पर आपको मतलब बता चुका हूँ इसी इस वीडियो में नहीं, मतलब पिछले वाले वीडियोस में, आप अगर नहीं देखे हैं तो प्लीज़ आप उसे देख लें, क्योंकि आप आगे भी बनाएंगे तो ये चीज़ की ज़रूरत पड़ेगा। इसको हमने प्रूफ किया था इतना, राइट, तो आप उसे देख लें। तो देखिए मैं अब इसे क्या करूंगा, इक्वेटिंग करूंगा। सर ऐसा क्यों आप कर रहे हैं, को क्या चीज़ की ज़रूरी है कि जो आपको इक्वेटिंग करने की ज़रूरत पड़ गई। तो मैं आपको बता दूं हमें जो चाहिए ना वो आपको ये चाहिए, एच एन एक्स का वैल्यू चाहिए। क्वेश्चन में देखेंगे ना, देखिए मैं आपको क्वेश्चन दिखाता हूँ, एच एन एक्स का वैल्यू चाहिए, मतलब एच एन एक्स के लिए हमको क्या करना पड़ेगा। अब देखिए एच एन एक्स के लिए जो काम करना पड़ेगा तो वो तो आपको करना ही पड़ेगा। ये टी का पावर एन है ना, टू एक्स का पावर एन है, कोई दिक्कत नहीं है, हमें एच एन का पावर मिल जाएगा, क्योंकि देखिए इसके गुना में टी का पावर एन है, है ना, तो टी के पावर एन को इक्वेटिंग कर दे तो हमें ये मिल जाएगा, आसानी से मिल जाएगा। मतलब इधर एक्सपोनेंशियल जो है वो चलेगा, एक्सपोनेंशियल। देन आपको जो है ये माइनस वन बट्टा में चार है, ये भी चलेगा, ये डी स्क्वायर बट्टा में डी एक्स स्क्वायर ये भी चलेगा। देन आपको मैं ब्रैकेट बड़ा वाला डाल देता हूँ और कन्फ्यूजन नहीं होगा। ये चीज़ यहाँ पर बताइए, मुझे टी का पावर एन का चाहिए गुना वाला, क्या लिखेगा, ये टू का पावर एन में लिखेंगे, बिल्कुल लिखेंगे, एक्स का पावर एन लिखेंगे, बिल्कुल एक्स का पावर एन लिखेंगे, नीचे फैक्टोरियल एन है तो नीचे फैक्टोरियल एन भी डालेंगे, अरे भाई ये गुना में है मेरे दोस्त, ये गुना में आप इसे लिख सकते हैं, डोंट वरी। यहाँ पर देखेंगे ये टी का पावर एन है ना, इसके गुना में ये सब है, ये समेशन नहीं, समेशन को आपको यहाँ पर देखिए दोनों में समेशन है, देन आपको यहाँ पर लिखना है वन बट्टा का फैक्टोरियल एन चलेगा, वन बट्टा का फैक्टोरियल एन, और ये आपको एच एन एक्स। देखिए दोनों का आपका फैक्टोरियल एन कैंसिल होने वाला है और ये चीज़ बच जाएगा। आप फाइनली जब लिखेंगे ना तो एच एन एक्स बराबर में आप डायरेक्टली लिख सकते हैं, ये बराबर में ये चीज़ लिख दीजिए, मतलब आपको यहाँ पर एक्सपोनेंशियल है ना, दिक्कत नहीं लेना, ये टू का पावर एन है इसमें भी दिक्कत नहीं लेना है। आप लिखिए एक्सपोनेंशियल, मतलब एक्सपोनेंशियल के बाद माइनस एक बट्टा में चार, ये वाले पार्ट को नोट कर रहे हैं, डी स्क्वायर बट्टा में डी एक्स का स्क्वायर, और यहाँ पर आपको एक्स का पावर एन, अब बराबर में, अच्छा ओ सॉरी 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 बराबर में तो हम लिख ही चुके हैं ना, तो ये आपका प्रूफ हो चुका है। आप देखेंगे क्वेश्चन क्या आ चुका है आपका, फाइनली रिजल्टेंट आ चुका है ये, ठीक।